तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले सवाल को देखते हैं। इसमें क्या कर रहे हैं कि ये दो मास है, एक का नाम है 2kg और एक का नाम है 4kg, वो एक दूसरे से कुछ 2 मीटर की डिस्टेंस पर रखे हुए हैं और एक तीसरा मैं लेके आया और ये जो तीसरा मास है, ये वाला जो मास है वो 0.1 kg का है। तो 0.1 kg का ये तीसरा मास है। तो ये कहता है ये कोई इसको कुछ फीलिंग ही नहीं आ रही है, कोई फोर्स ही नहीं फील कर रहा है। तो भाई जब ये कोई फोर्स ही नहीं फील कर रहा है तो सबसे पहले इस x का लोकेशन निकालो, ये कह रहे हैं x की वैल्यू निकालो कि x की उस पॉइंट कहाँ पर है जहाँ पर नेट फोर्स ज़ीरो है, ठीक है। और साथ साथ उसको gravitational potential energy of the system भी निकालना है। तो अगर ये x हुआ तो ये हो गया 2 माइनस एक्स मेरे भाई। तो अगर ये 2 माइनस एक्स हो गया तो अब ये फोर्स क्यों नहीं फील कर रहा है, क्योंकि दोनों इसको इक्वल एंड अपोजिट अट्रैक्ट करके कैंसिल कर दे रहे हैं। तो इसको ये, ये बड़ा वाला स्पीयर F1 से इधर अट्रैक्ट कर रहा होगा और जो छोटू वाला स्पीयर है वो F2 से इधर अट्रैक्ट कर रहा होगा। तो अगर नेट फोर्स जीरो है तो ये मैग्नीट्यूड में बराबर होंगे और डायरेक्शन में अपोजिट होंगे। तो F1 must be equal to F2। तो F1 जो ग्रेविटेशनल फोर्स होती है उसकी वैल्यू होती है G M one M two over R का स्क्वायर। तो F1 किसके किसके बीच का फोर्स है भाई, तो जी टू के जी नहीं 4kg वाले के बीच का ना भाई। तो F1 जो है वो फोर के और four K G multiplied by zero point one और divided by two minus X का whole square. Similarly capital G two K G और point one divided by X का स्क्वायर। तो ये पॉइंट वन तो पॉइंट वन खत्म हो गया, जी ने जी को ख़त्म कर दिया और ये 4 इधर आ गया और ये x upon x upon two minus x का स्क्वायर बचा इधर और इधर बचा वन बाई टू, मतलब ये आ जाएगा टू एक्स। एक बार एक स्टेप और कर देता हूँ आपके लिए। तो यहाँ से x अपान और two minus x is equal to one by root two. तो फाइनली इसको सॉल्व करोगे तो हमें x की वैल्यू पता चल जाएगी, मतलब root two x is equal to two minus x. इसका मतलब ये x की वैल्यू आ जाएगी टू, आ, टू इधर रहा, x की वैल्यू जो आ जाएगी वो आ जाएगी 2 और divided by one plus root two. तो दिस इज द एक्स। अब एक्स को थोड़ा सा और सिंप्लीफाई और सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखोगे तो 2 और 1 प्लस रूट टू की वैल्यू होती है one point one point four one four. तो फाइनली जब इसको सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा भाई, तो ये आ जाएगा two is equal to two point four one four. तो फाइनली इसको सॉल्व करोगे तो 0.83 आ जाएगा, तो 0.83 मीटर में आएगा। तो x की जो वैल्यू हो जाए वो 0.83 मीटर फ्रॉम 2 kg, मतलब 2 kg वाले से पॉइंट इतनी दूरी पर होगा, 2kg वाले से पॉइंट इतनी दूरी पे होगा। तो आ, जो जो टू माइनस एक्स की जो वैल्यू आ जाएगी वो two minus zero point eight three, मतलब ये आ जाएगा one point one seven metre from four K G. तो 4kg वाले से पॉइंट इतनी दूरी पे होगा, 2kg वाले से पॉइंट इतनी दूरी पे होगा। तो फाइनली अगर तुम देखोगे तो ये प्रॉब्लम फर्स्ट पार्ट तो इसका सॉल्व हो गया। दूसरा अब क्या निकालना है इसमें, पोटेंशियल एनर्जी। तो अगर मैं इसका पार्ट टू सॉल्व करूँ तो पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है भाई, दो पार्टिकल है उनके बीच पेयर है तो पोटेंशियल एनर्जी होता है G M one M two over R, ठीक है। ये एक पार्टिकल मास एम वन है और एक पार्टिकल मास एम टू है और इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो आर है। तो ये अब यहाँ पर तीन है, तो एक 2kg का है और एक यहाँ पर पॉइंट वन के जी का है और एक यहाँ पर 4kg का है और ये डिस्टेंस पॉइंट एट थ्री है, ये पॉइंट वन सेवन है और ये पूरा 2 मीटर है। तो यहाँ कुल कितने पेयर बन गए यार, तो ये यहाँ पर कुल कितने बेसिकली अगर देखोगे तो यहाँ पे तीन पेयर बन गया है, एक पेयर इसके और इसके बीच का, ठीक है, एक पेयर 4kg और 2 के पॉइंट छोटू के बीच और एक बड़े वाले इसे, तो कुल मिला के तीन पेयर है पोटेंशियल एनर्जी का। तो पोटेंशियल एनर्जी अगर इस सिस्टम का लिखोगे तो पहले मैं इसके इसके बीच का पोटेंशियल एनर्जी लिखता हूँ, तो माइनस कैपिटल जी और 2kg मल्टीप्लाइड बाई पॉइंट वन और डिवाइडेड बाई इनके बीच का सेपरेशन पॉइंट एट थ्री माइनस, अब इनके बीच का लिखते हैं तो minus capital G four K G, point नहीं है ये मल्टीप्लाई है मेरा, तो पॉइंट फोर और ये मल्टीप्लाइड बाई पॉइंट वन और डिवाइड कर दूँ वन पॉइंट वन सेवन से, माइनस इन तीनों के बीच ये पेयर काउंट कर लो बड़े वाले, तो capital G four K G multiplied by two K G divided by two metre. तो फाइनली जी की वैल्यू रखो, जी की वैल्यू रखो six point six seven into ten की पावर माइनस इलेवन और सॉल्व कर लो तो पोटेंशियल एनर्जी निगेटिव ही आएगी क्योंकि ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी है, तो इसको यू से भी डिनोट करते हैं। तो ये जो पूरा सॉल्व कर लोगे तो minus three point zero six into ten की पावर माइनस टेन जूल आ जाता है। तो ये आप सेल्फ सॉल्व कर लेना, जी की वैल्यू यहाँ कैपिटल जी की वैल्यू यहाँ रख देना और let us solve it. Thanks for watching this video.